हेलो दोस्तों, मेरा नाम रोहित और स्वागत है आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल BC Centre में। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं F I U G P semester 1 जिनका सेशन 23 से 27 है। चाहे आपका मेजर पेपर में हिस्ट्री हो या आपका माइनर पेपर में हिस्ट्री हो, इसका आज हम बताने वाले हैं मॉडल सेट पेपर। इसी प्रकार का आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट बात ये कि बहुत सारे यूट्यूब चैनल पर ये बताया जा रहा है कि मेजर और minor history का दोनों का सिलेबस सेम है। मतलब जो भी वीडियो बना रहे हैं वो मेजर और माइनर दोनों को सेम बता रहे हैं। तो क्या मेजर और माइनर दोनों का सिलेबस सेम है या अलग-अलग है, और कौन सा टॉपिक्स अलग हैं या सेम है, इस पर भी हम लोग वीडियो के अंत में बात करेंगे। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मेजर और माइनर का सिलेबस सेम है या नहीं, क्योंकि फिर एग्जाम पे सेंटर पे जाओगे, क्वेश्चन जाओगे कुछ पढ़ करके और आएगा कुछ। तो हम लोग इस पर भी बात करने वाले हैं कि दोनों का सिलेबस सेम है, यानी क्वेश्चन सेम पूछा जाएगा कि अलग-अलग पूछा जाएगा, ठीक है। इससे पहले हम आप लोगों को मॉडल पेपर बता लेते हैं, चाहे आपका major history हो, minor history हो, सेशन आपका 23 से 27 है, ठीक है। और major history चाहे minor history हो, आपका फुल 75 मार्क्स का पूछा जाएगा, टाइम आपको 3 घंटा का मिलेगा, ठीक है। ये सब आप लोग पढ़ सकते हो। ये आपका जो क्वेश्चन रहेगा वो दो ग्रुप में रहेगा, ठीक है। ग्रुप नंबर ये जो कि आपका अनिवार्य रहेगा, कंपलसरी रहेगा, ठीक है। और इसमें आपका क्या होगा कि आपका 5 क्वेश्चन पूछा जाएगा एक एक नंबर का, ठीक है। 5 क्वेश्चन एक एक नंबर का। जैसे यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, पूछा गया कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। जैसे हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप था यानी कैसा था, वो आपको आंसर शीट में लिखना है। पहला का ए दे करके आपको जो भी आंसर है उसको लिखना है। फिर पहला का बी दे करके आपको लिखना है हड़प्पा सभ्यता कहाँ अवस्थित है, तो जो भी इसका आंसर है वो आपको पहला का बी दे करके आंसर लिखना है, ठीक है। उसके बाद सी नंबर, वेद कितने हैं। फिर डी नंबर, गौतम बुद्ध के प्रारंभिक नाम क्या था। चाहे आपका major history हो, minor history हो, एग्जाम का पैटर्न सेम होंगे, भले क्वेश्चन आपको सेम पूछे या ना पूछे, वो मैं आपको आगे बताऊंगा कि सिलेबस क्या है इसका, लेकिन पैटर्न इसी प्रकार का होने वाला है। नेक्स्ट है गौतम बुद्ध के प्रारंभिक नाम क्या था। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु सभ्यता का स्वरूप कैसा था। ये एक एक नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा दोस्तों। उसके बाद दूसरा नंबर क्वेश्चन में आपका 100 टाइप्स का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जो कि 2 क्वेश्चन होंगे, पाँच पाँच नंबर के होंगे, 2 क्वेश्चन होंगे। उत्तर वैदिक काल की आर्थिक अवस्था, उसके बाद बी में हड़प्पा सभ्यता का नगर योजना। क्वेश्चन हो सकता है कि मैं जो यहाँ पे आपको बता रहा हूँ वो क्वेश्चन सेम आपको एग्जाम में ना दे, बट इसी प्रकार का एग्जाम का पैटर्न रहेगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा में आपका 2 क्वेश्चन रहेगा जो कि पाँच पाँच नंबर के होंगे। बहुत लोगों के मन में कन्फ्यूजन होता है कि ये पाँच पाँच नंबर वाले का आंसर कितना पेज में लिखें, तो दे-, देखिए दोस्तों, ज़्यादा से ज़्यादा 1 पेज, 1.5 पेज, 2 पेज, इसके बीच में आप लोग लिख सकते हैं। हम लोग भी बीए पास किए हैं, ग्रेजुएशन किए हैं दोस्तों, हम लोग 5 मार्क्स के क्वेश्चन को हम एक पेज में लिखते थे, हम फर्स्ट डिवीज़न से पास किए हैं, ठीक है। हम 5 मार्क्स वाले को एक पेज में लिखते थे, हम आपको ज़्यादा से ज़्यादा 1.5 पेज लिखने बोलते हैं, इससे ज़्यादा नहीं, ठीक है।
चलिए ये हो गया आपका कंपलसरी क्वेश्चन जो कि पाँच नंबर का एक एक मार्क्स का क्वेश्चन था आपका, एंड यहाँ पे पाँच पाँच मार्क्स का दो क्वेश्चन, ठीक है। उसके बाद जब ग्रुप बी में आते हैं दोस्तों, तो ग्रुप बी में से यहाँ पे स्पष्ट लिखा गया है कि निम्नलिखित में से किन्हीं चार प्रश्नों को उत्तर दें। आपके पास यहाँ टोटल सात प्रश्न होंगे, पंद्रह पंद्रह नंबर का सात क्वेश्चन होंगे, जिनमें से आपको कोई भी जो क्वेश्चन आपको बहुत अच्छा तरीका से आता है उसमें से आपको चार ही प्रश्नों का उत्तर देना है। जैसे हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति एवं विस्तार पर प्रकाश, प्रकाश डालें, वर्धमान महावीर के जीवन एवं शिक्षाओं का उल्लेख करें, मौर्य प्रशासन पर प्रकाश डालें एंड उत्तर वैदिक आर्यों के राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं धार्मिक दशाओं का वर्णन करें, चंद्रगुप्त मौर्य जीवन एवं उपलब्धियों का वर्णन करें। एट नंबर है मौर्य साम्राज्य के पतन के कार्य की समीक्षा करें एंड नाइन नंबर है अशोक के जीवन एवं उपलब्धियों का वर्णन करें। यहाँ टोटल सात क्वेश्चन है, ठीक है दोस्तों। अब सात में से कोई आपको चार प्रश्नों का उत्तर देना जो सबसे बेटर आता है। मान लो आपको तीसरा आता है, छठा आता है, सातवां, आठवां, तो ये सब आप बना सकते हैं। जो आपको सबसे अच्छा आता है चार, वो आप बना सकते हैं, ठीक है। तो ये रह गया दोस्तों मॉडल पेपर का कि आपके एग्जाम का पैटर्न कैसा रहने वाला है, चाहे आपका major history हो, minor history हो, आपका जो मॉडल पेपर का पैटर्न आने के आपके एग्जाम में जो पूछे जाएंगे उसका पेपर का पैटर्न सेम इसी मॉडल पेपर के जैसा होगा आपका, ठीक है। अब बात करते हैं सिलेबस का दोस्तों, तो आप लोग ये ख्वाहिश में कभी मत रहिएगा कि दोनों का क्वेश्चन सेम आएंगे, नहीं। देखिए सिलेबस दोनों में थोड़ा सा चेंज है, सब टॉपिक सेम है बट कुछ सिलेबस चेंज है, ठीक है। ये देखिए मेजर का है, यहाँ हड़प्पा सभ्यता की उत्पत्ति विस्तार का है, वैदिक सभ्यता है, धार्मिक आंदोलन है, मौर्य साम्राज्य है, मौर्य साम्राज्य का उत्कर्षण है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये आपका हो गया मेजर का, ठीक है। देखिए यहाँ पे ये आपका मेजर का हो गया। अब बात करते हैं देखिए दोस्तों माइनर का। तो देखिए माइनर में प्राचीन भारतीय इतिहास के स्रोत पढ़ना, जो कि पहला क्वेश्चन बिल्कुल चेंज है, ठीक है। फिर यहाँ पे वैदिक सभ्यता पढ़ना, धार्मिक आंदोलन पढ़ना है, और यहाँ पे भी मौर्य साम्राज्य के बारे में पढ़ना, बट तीन ही टॉपिक, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक और मौर्य प्रशासन, ठीक है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों मौर्य साम्राज्य के अंतर्गत यहाँ पे चार टॉपिक्स पढ़ना है, चंद्रगुप्त मौर्य, अशोक का धम्म, मौर्य प्रशासन, मौर्य साम्राज्य का पतन। तो कहीं ना कहीं सिलेबस सेम ही है दोस्तों, बट लेकिन क्वेश्चन आपका चेंज भी है, आपका सेम क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे, कुछ क्वेश्चन सेम और कुछ क्वेश्चन आपका डिफरेंट पूछा जाएगा। तो आखिर मेरा अगर major history है या तो मेरा minor history है, तो इसका अलग से मैं वीडियो कहाँ देखूँ, major history का ओनली फॉर, या तो फिर ओनली फॉर major history, या तो फिर minor history का। तो मैंने ऑलरेडी वीडियो बना दिया दोस्तों, major history का important question अलग से और minor history का important question अलग से, जाकर के आप लोग देख सकते हो, उलझना नहीं है। अगर major history है तो जाइए ओनली फॉर major history का इंपॉर्टेंट देखिए, माइनर अगर हिस्ट्री है तो minor history का इंपॉर्टेंट देखिए, ठीक है। अगर आपका मेजर है तो माइनर से आपका कोई मतलब नहीं है, अगर आपका माइनर है तो आपको मेजर से कोई मतलब नहीं है, उलझना नहीं है आपको।
मेजर है तो मेजर का इंपॉर्टेंट देखिए, माइनर है तो माइनर का इंपॉर्टेंट देखिए। और मैंने मॉडल पेपर आपको ये बताया, इसमें आपको कन्फ्यूजन नहीं होना कि ये क्या चीज़ है। ये मैंने आपको एक पैटर्न बताया, ठीक है, किसी प्रकार का आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। पैटर्न पाँच नंबर का कितने होंगे, ठीक है, एक एक नंबर के कितने होंगे और पंद्रह नंबर के कितने होंगे, ठीक है। अगर मेरे वीडियो से आपको थोड़ा सा भी कुछ संतुष्टि मिलता है दोस्तों तो आप लोग एक अच्छा सा कमेंट करें, चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दोस्तों में शेयर कीजिएगा। मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।